देशी विदेशी जायका में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे मैंगो की खीर इसे बनाने के लिए एक कड़ाई ली है, इसमें मैं आदा लीटर दूर ट्रांस्पर करूँगी इसे बनाने के लिए चार चम्मस बासमती चावल लिया है, हमें बासमती चावली लेना है, दूसरी हलकी क्वालिटी का नहीं लेना है चावल को 2-3 पानी से अच्छे से दोके मैंने 2 घंटे के लिए इसे भिगो के रखाता चावल हमारे अच्छे से फूल गए हैं अब हम इन चावल को दूद में ट्रांसपर करेंगे चावल को हम दूद में अच्छे तरह से पकाएंगे और इने बीच-बीच में हिलाते रहना है ताकि चावल और दूद नीचे चिपक न जाएं चावलों को 10-15 मिनिट तक मिडियम आच पे अच्छे से पकाना है चावल पक रहे हैं तब तक हम मैंगो को मिक्सी में ग्राइंड करते हैं एक मैंगो लिया था इसे छोटे-छोटे पीस में कट कर दिया है अब हम इसे ग्राइंड करेंगे चार काजू लिया है मैंने चार बदाम लिया है दो इलाइची के बीस निकाल के लिए है, थोड़ा सा पानी डाल कर हम इसका पेश्ट बनाएंगे, इस तरह का हमें पेश्ट बनाना है, चावल अच्छे से पक गए है, अब मैंगो प्यूरी को इसमें एड़ करेंगे, अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे भी, दो चम्मस सक्कर अड़ करेंगे, आप अपने टेश्ट के हिसाब से ले सकते हैं, थोड़ा सा केसर, अभी हमें इसे दो से तीन मिनित तक अच्छे से पकाना है, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, मैंगो खीर बनके तयार है, अभी हम इसे गार्नेसिंग करेंगे, अभी हम इसे दो गंटे के लिए फ्रेज में रखेंगे, और ठंडा-ठंडा सर्व करेंगे, दो घंटे हो गए हैं, मैंगो कीर हमारी ठंडी हो गई है, सर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है, खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है, अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए, तो इसे लाइक, सेव और सब्सक्राइब जरूर करें, और एक बार बनाने की ट्राइब जरूर करें, धन्यवाद।